क्या बाबा बच निकलेगा? भक्तों को बचाने क्यों नहीं आया भगवान? नमस्कार, News18 के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। सूरजपाल जाटव उर्फ narayan sakar hari उर्फ bhole baba. समझा जा सकता है कि एक शख्स ने अपने नाम, पहचान और काम को बदलकर कैसे एक मायाजाल रच डाला, कैसे करोड़ों का साम्राज्य खड़ा कर डाला, और वो भी इस दावे के साथ कि वो तो किसी से एक रुपया दान में नहीं लेता। यही तो था मायाजाल जिसमें लोग लगातार फंसते चले गए। दान न लेने वाले बाबा पर ट्रस्ट के जरिए हजारों लाखों रुपए वारते चले गए। तो फिर सवाल ये है कि बाबा का कुछ होगा भी या वो बच निकलेगा? क्या उसकी पाखंड की दुकान बंद होगी या फिर वो ऐसे ही लोगों की आस्था को खिलौना बनाकर अपना खेल रचता रहेगा? आज बात बाबा से जुड़ी किसी खबर की नहीं है, बल्कि सवालों की है। सवाल जो जुड़े हैं आस्था से, सवाल जो जुड़े हैं लोगों से, सवाल जिनका सरोकार आपसे और हमसे भी है। सवाल जो किसी एक के पाखंड को लेकर नहीं है, बल्कि ऐसे तमाम पाखंडियों पर है जो आस्था की सीढ़ी बनाकर बाबागिरी का धंधा जमा लेते हैं। सवाल है कि आखिर क्यों? लेकिन इस आखिर क्यों का जवाब तो जनता ही अच्छे से जानती है, लेकिन समझती नहीं। बिना कोई हकीकत जाने केवल सुनी सुनाई बातों और कहानियों पर यकीन करते हुए अपने कीमती भरोसे को बस यूं ही सस्ते में एक पाखंडी के लिए दांव पर लगा देती है। सोचने वाली बात तो यह भी है कि सरकारें जिनके पास हर किसी की खबर होती है, क्या वो इन बाबाओं के खेल से अनजान हैं? क्या सरकार का ये जिम्मा कतई नहीं है कि कोई आस्था के नाम पर लोगों से खिलवाड़ ना कर सके, आस्था के नाम पर दुकान ना चला सके? आखिर कोई सामान्य सा दिखने वाला एक शख्स बाबागिरी चलाकर अपनी दुकान जमा लेता है। अगर आपको लगता है कि सरकारें अनजान होती हैं तो ऐसा कतई नहीं है। दरअसल सारा खेल वोट बैंक का है। बाबा है तो भक्त होंगे, भक्त हैं तो वोटर हैं। लेकिन बाबा के भक्त सियासी दलों के लिए एक वोटर ना होकर वोट बैंक हैं, क्योंकि सियासतदां भी जानते हैं कि वोट बैंक को साधना है तो बाबा का साथ जरूरी है। ये कैसे हो सकता है कि एक बाबा जो प्रवचन कर रहा था उसके प्रवचन में भगदड़ मच जाए, एक सौ अस्सी, एक सौ, माफ कीजिएगा, एक सौ इक्कीस से ज्यादा भक्तों की जान चली जाए, उसके ही पंडाल में मौत का नंगा नाच हो और वो गाड़ी में बैठकर चलता बने, और तो और चला ही ना जाए बल्कि पलट कर लौट कर भी ना आए, फिर अंडरग्राउंड हो जाए और दो दिन बाद अपने ही भक्तों की मौत को दुखद बताते हुए एक वीडियो जारी करके बैठ जाए। दरअसल ये लगता है कि ये वीडियो उस हादसे में अपनी जान गंवाने वाले लोगों के लिए नहीं है, बल्कि उन हजारों लाखों भक्तों के लिए है जिनके दम पर बाबा अपना साम्राज्य चलाता है। हो सकता है कि कोशिश ये हो कि कुछ भक्त नाराज हो भी जाएं तो ठीक, लेकिन बड़े धड़े को अपने साथ रखना है।
उन लोगों को साथ रखना है जो आंख मूंद कर उसकी बातों पर भरोसा आज भी करते हैं, फिर भले ही 121 से ज्यादा लोगों की जान क्यों न चली जाए। ऐसे कई लोग अब भी हैं जो उसकी बातों में उलझे हैं, उन्हें इसमें कोई दोष तक नजर नहीं आता। ऐसे ही लोग चाहिए अपनी दुकान को सजाए रखने के लिए, बाजार को चलाते रहने के लिए। ये वीडियो क्या ये नहीं बता रहा कि बाबा बिल्कुल श्योर है कि दुकान आगे भी इसी तरह चलाएगा वो, उसे इस बात का भरोसा है। आखिर क्यों और कैसे, ये भी एक बड़ा सवाल। जो बाबा ये दावा करता हो वो प्रलय ला सकता है, किसी को भी ठीक कर सकता है, जो भगवान होने का दावा करता है, खुद को कभी विष्णु, कभी हनुमान, कभी भोलेनाथ तो कभी कृष्ण बताकर महिलाओं के साथ रास रचाता हो, वो आखिर क्यों अपने ही भक्तों को मरता छोड़कर भाग खड़ा हुआ? हफ्ता बीतने को आया लेकिन बाबा की लोकेशन पुलिस तक को नहीं मिल पा रही। क्या इस पर यकीन किया जा सकता है? क्या पुलिस इतनी मजबूर है या फिर उसे मजबूर किया जा रहा है? क्या गारंटी है कि बाबा यूपी में ही होगा, विदेश नहीं भागा होगा? यह शक इसलिए भी ज्यादा बढ़ जाता है क्योंकि बाबा का नाम तो एफआईआर में है ही नहीं। न्यूज एजेंसी बाबा के पास पहुंच जाती है लेकिन पुलिस नहीं पहुंच पाती। क्यों? क्योंकि एफआईआर में तो उसका नाम ही नहीं, तो पुलिस भला उसे क्यों खोजेगी? सबसे ज्यादा चौंकाने वाली बात तो यह है कि hathras में जो आयोजन हुआ वो किसी भक्त ने प्रायोजित नहीं किया था, बल्कि बाबा की ही बनाई हुई आयोजन समिति की तरफ से मुख्य सेवादार देव मधुकर ने इसके लिए पुलिस और प्रशासन को एप्लीकेशन दी थी। हैरानी देखिए, पुलिस hathras हादसे पर बात जरूर करती है लेकिन बाबा के नाम को लेकर अपनी चुप्पी को बरकरार रखती है, बनाए रखती है। सवाल है कि ये मायाजाल रचने वाला कौन, कौन सी ताकतें हैं जो बाबा को बचाना चाहती हैं? क्या सैकड़ों लोगों की मौत की जिम्मेदारी सिर्फ देव मधुकर की है या फिर कोई और भी इसके लिए जिम्मेदार है? क्या लोकल पुलिस प्रशासन की कोई जिम्मेदारी नहीं? हादसे के बाद पुलिस और प्रशासन पर पुलिस और प्रशासन पर अब तक किसी तरह का कोई एक्शन नहीं लिया गया है। hathras में सत्संग लिए सत्संग के लिए देव प्रकाश मधुकर द्वारा पुलिस और प्रशासन के को एक एप्लीकेशन दी गई। इसको देखने से पता चलता है कि देव प्रकाश सीधे तौर पर सद्भावना समागम समिति से जुड़ा हुआ था और इस संगठन का मुख्य सेवादार था। यानी hathras में जो समागम हुआ था वो तथाकथित बाबा का संगठन ही कर रहा था। तो संगठन के मुखिया की भी कोई जिम्मेदारी तय होगी या नहीं? क्या गारंटी है कि ऐसे और बाबा अपना खेल नहीं चला रहे होंगे? कहां कहां कौन सा बाबा अपनी पाखंड की दुकान चला रहा है? इसकी देखरेख की जिम्मेदारी कौन लेगा या फिर ये यूं ही चलता रहेगा? और पाखंड के खेल का खुलासा तब होगा जब कोई बड़ी घटना हो जाएगी, बाबा भाग निकलेगा और बाद में उसके राज खुलने पर जांच करने, पर्दाफाश करने, उसके रहस्यमयी लोग के सामने आने जैसी बातों को लोग चटखारे लेकर सुनते रहेंगे, देखते रहेंगे और तब तक कोई और बाबा अपनी नई दुकान सजा चुका होगा।
ये आपको सोचना है। ये सवाल आपके और हमारे हैं। ये जिम्मेदारी भी आपकी और हमारी है। ये साझा जिम्मेदारी होनी चाहिए। इस जिम्मेदारी से कौन भाग रहा है, इस पर भी बातचीत होनी चाहिए। तो आज सोशल मीडिया के जरिए, News18 नेटवर्क के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए यही सवालों की बात हम आपसे कर रहे हैं। जो भी आपको अच्छा लगता है उस पर सुझाव दें, जो कुछ आप देखना चाहते हैं उस पर भी सुझाव दें। नमस्कार।